हे हाय हेलो नमस्ते, welcome back to my channel Jankari in hindi. दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग Haji Ali Dargah के बारे में जानते होंगे, कुछ लोग वहां गए भी होंगे, पर कुछ लोगों को इस दरगाह के बारे में पता नहीं होगा। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के उस पवित्र स्थल की जहां सारे धर्म के लोग एक जगह प्रार्थना करते हैं, जहां समंदर की लहरें भी आकर नतमस्तक हो जाती है। दोस्तों, इस दरगाह की खास बातों में से एक बात ये भी है कि यहाँ समंदर की लहरें चाहे कितनी भी उफान पर हो, लेकिन ये दरगाह कभी भी नहीं डूबती। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इस दरगाह के ना डूबने के पीछे का राज। दोस्तों, एक बार जब हाजी अली उज़्बेकिस्तान में नमाज पढ़ रहे थे, तभी हाजी अली ने एक महिला को वहां से गुजरते हुए देखा जो कि रो रही थी। हाजी अली ने जब उनके रोने का कारण पूछा तो उस महिला ने बताया कि वो तेल लेने निकली थी, लेकिन तेल से भरा बर्तन गिर गया और तेल जमीन पर फैल गया। महिला ने कहा कि अब उसका पति उसे उस बात के लिए खूब मारेगा। दोस्तों, जब हाजी अली ने महिला की बात सुनी तो वो उस महिला को लेकर उसी जगह पर गए जहां पर तेल गिरा था। वहां जाकर उन्होंने अपना अंगूठा जमीन में गाड़ दिया, जिसके बाद जमीन से तेल का फव्वारा निकलने लगा। दोस्तों, ये चमत्कार देखते ही महिला हैरान रह गई। उसने तुरंत अपना बर्तन तेल से भर लिया और अपने घर चली गई। कहा जाता है कि महिला तो खुश होकर वहां से चली गई, लेकिन हाजी अली को कोई बात परेशान किए जा रही थी। उन्हें रातों में बुरे सपने आने लगे। अंदर ही अंदर उन्हें लग रहा था कि उनसे बहुत बड़ा पाप हो गया है। उन्हें लगने लगा कि उन्होंने जमीन से तेल निकालकर धरती को जख्मी कर दिया है। बस तभी से वो मायूस से रहने लगे और बीमार भी पड़ गए। कुछ समय बाद वो अपना ध्यान भटकाने के लिए अपने भाई के साथ मुंबई व्यापार करने आ गए और मुंबई की उस जगह वो पहुंचे जहां आज Haji Ali Dargah है। कुछ समय वहीं रहने के बाद हाजी अली का भाई उज़्बेकिस्तान वापस चला गया, लेकिन हाजी अली ने वहीं रहकर धर्म का प्रचार प्रसार शुरू कर दिया। उम्र के एक पड़ाव के बाद उन्होंने मक्का की यात्रा पर जाने की सोची। उन्होंने मक्का जाने से पहले अपने जीवन की जितनी भी कमाई थी वो गरीबों को दान कर दी और मक्का यात्रा के दौरान ही हाजी अली की मौत हो गई। कहा जाता है कि हाजी अली की आखिरी ख्वाहिश थी कि उन्हें दफनाया ना जाए। उन्होंने अपने परिवार से कहा था कि उनके पार्थिव शरीर को एक ताबूत में रखकर पानी में बहा दिया जाए। परिवार ने उनकी आखिरी इच्छा पूरी कर दी, लेकिन चमत्कार हुआ और वह ताबूत तैरता हुआ मुंबई आ गया। हैरान कर देने वाली बात यह है कि इतने दिनों तक पानी में रहने के बाद भी ताबूत में एक बूंद पानी भी नहीं गया। इस चमत्कारी घटना के बाद ही हाजी अली की याद में मुंबई में हाजी अली की दरगाह का निर्माण किया गया। कहते हैं कि समंदर के बीचों बीच होने के बाद भी दरगाह में लहरें जाने से कतराती है। तो दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में जाना कि समुंदर के बीचों बीच होके भी Haji Ali Dargah पानी में क्यों नहीं डूबती।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। Thank you दोस्तों।